नमस्कार दोस्तों GRS Technical में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा घी खाने के फ़ायदे। सबसे पहले मैं पतंजलि घी का रिव्यू कर दूं तो सबसे पहले आप देख रहे हैं नेट क्वांटिटी है 200 सौ एम एल, एक सौ इक्यासी ग्राम और एट 45 डिग्री सेल्सियस लिखा हुआ है। और इसके बाद है आपको घी make from cow milk, Patanjali का ब्रांडिंग है, काफ़ी अच्छा ये लोगो भी है, ओरिजिनल घी है एकदम बिल्कुल पतंजलि स्टोर से मैं लाया हूँ। देसी घी पौष्टिक एवं दानेदार घी, हस्त स्पर्श रहित, हस्त स्पर्श रहित। खोलने के तुरंत बाद कृपया घी को किसी स्वच्छ एवं सूखे एयर टाइट हिस्से में डाल दे, जैसा कि ये बताया गया है। और इसमें लिखा गया है भारत में निर्मित, निर्मित है भारत में। और गाय का देसी घी, पतंजलि देसी घी है 200 सौ एम एल। और इसका एम आर पी आपको मैं बता दूं तो एम आर पी है एक सौ दस रुपये। काफ़ी अच्छा घी है, इसका रिव्यू करके अभी बताता हूं मैं। चारों तरफ से पैक है, खोलूंगा थोड़ी देर में। जान लेते हैं इसको खाने के फ़ायदे। तो पौष्टिक और शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक विकास होता है, शरीर मजबूत होता है, शरीर में अनेक प्रकार की बीमारियों से लड़ने में ये सहायता पहुंचाता है। पतंजलि घी, घी खाने से सेहतमंद और मोटापा भी ज़्यादा नहीं होता है और बॉडी एकदम हेल्दी होता है। मानसिक बौद्धिक क्षमता बढ़ाने में, खून को अच्छे तरह से सर्कुलेट करने में। तो इस घी से आप हलवा, पूड़ी, कचौड़ी, लिट्टी भी बना के खा सकते हैं, जिससे सेहत मजबूत होता है। इसे डाइजेस्ट करने में काफ़ी आरामदेह होता है, पेट खराब नहीं होता है और आंतरिक डाइजेशन जो होता है वो भी मजबूत होता है, स्टोमक मजबूत रहता है, सारा शरीर का अंग अंग मजबूत रहता है। तो खाएं घर में लाकर पतंजलि घी रोटी के संग और करें अंग अंग मजबूत। इसको मैं अब खोलूंगा थोड़ी देर में। तो ये देखिए दोस्तों, मेरे यहाँ लिट्टी बन रहा है। अब इसी में मैं आपको घी डाल के दिखाता हूँ कितना प्यारा सा घी है रामदेव के द्वारा। ये देखिए बिल्कुल ओरिजिनल घी है, एकदम ओरिजिनल है। तो ये देखिए घी लिट्टी में लग चुका है, बहुत ही स्वादिष्ट घी है और लिट्टी भी काफ़ी स्वादिष्ट होने जा रहा है। तो अगर आप भी पतंजलि घी लाएं तो लिट्टी, कचौड़ी, हलवा जरूर खाएं। जय हिंद, वंदे मातरम। वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा।